Hello friends, welcome back to our channel. तो हम लोग डिस्कस कर रहे थे रुक्मणी के प्रकाशन की लेखपाल परीक्षा मार्गदर्शिका के टेस्ट की, और उसमें बारह टेस्ट सीरीज हो चुका है। आज हम देखेंगे टेस्ट सीरीज नंबर तेरह। ठीक है, इसमें हम हिंदी और जीएस के पचास क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम हिंदी के पच्चीस क्वेश्चन को देखेंगे, उससे संबंधित जितने भी पॉइंट होंगे वो भी डिस्कस किया जाएगा। इसके बाद जीएस के जो है पच्चीस क्वेश्चन देखा जाएगा। ठीक है, तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है और वीडियो को एंड तक देखना, तभी इसका फ़ायदा जो एग्जाम में मिल पाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि दी गई है, यानी कि कहीं गलती दी गई हुई इस वाक्य में, और इसमें बताना कि कहाँ पर गलती है। तो लोकतंत्र एक राजनीतिक राजनीतिक व्यवस्था है और जो लोगों को सम्मान मानती है। ठीक है, तो देखिए इसमें गलती कहाँ पर है। तो इसमें अगर हम गलती की बात करें तो ये जो सम्मान मानती है ये गलत लिखा हुआ है। ठीक है, आंसर इसका बी सही हो जाएगा। सम्मान की जगह पर समान होना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे सम्मान नहीं होगा, यहाँ पे क्या होगा, समान, समान मानती है। ठीक है, तो आंसर सही हो जाता। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करना है। सैनिक देश की करते हैं, क्या करते हैं सैनिक देश की? दवा, रक्षा, वकालत या फिर निर्माण। तो सैनिक देश की जो है रक्षा करते हैं। आंसर इसका बी पार्ट सही हो जाएगा, रक्षा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करना है। तो अर्जुन के षोडश वर्षीय पुत्र अभिमन्यु ने चक्रव्यूह तोड़ा। षोडश की जगह पे हमें जो है इसको रेखांकित है और इसी को हमें जो है प्रतिस्थापित करना है, अलग करना है। किस शब्द के द्वारा हो जाएगा, छह, वीर, जवान या फिर सोलह। तो षोडश एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव होता है सोलह, जिससे जो है इसको प्रतिस्थापित किया जा सकता है। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, डी पार्ट हो जाएगा, सोलह। ठीक है, सोलह से इसको अर्जुन के सोलह वर्षीय अभिमन्यु पुत्र ने जो है चक्रव्यूह तोड़ा था। चलिए अगला प्रश्न है, निम्न रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करना है। बागों में क्या खिलते हैं, पक्षी खिलते हैं, लड़के, भौरे या फिर फूल। तो बागों में फूल खिलते हैं, तो इसमें रिक्त स्थान पर जो है फूल भर दिया जाएगा। तो इसका आंसर जो है डी पार्ट से हो जाएगा, फूल। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें त्रुटि बताना है, कहीं त्रुटि दिया गया है वाक्य में। विज्ञान के युग ने समय के महत्व को बहुत बढ़ा दिया है, इसमें बताना है कहाँ पर त्रुटि दी गई है। तो अगर हम बात करें तो इसमें जो है समय, समय जो दिया गया है ये जो है पुल्लिंग है और इसके साथ जो है पुल्लिंग का ही प्रयोग होना चाहिए। अतः जो है समय की जो लिखा हुआ है बाद में इसके स्थान पर का होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर त्रुटि दिया गया है, यानी कि समय की महत्व यहाँ पर त्रुटि है, यहाँ होना चाहिए समय का महत्व। ठीक है, तो इस तरीके से क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दिए गए वाक्यांश का एक शब्द चयन करना, यानी कि वाक्य रात और संध्या के बीच का समय को एक शब्द में क्या कहेंगे ये बताना है। तो रात और संध्या के समय जो बीच का समय होता है उसको क्या कहते हैं, गोधूली बेला कहते हैं। तो आंसर इसका जो है डी पार्ट हो जाएगा, गोधूली, ठीक है। और इसके बाद जो है इसमें यामिनी शब्द जो लिखा हुआ है ये जो है रात्रि का पर्यायवाची है, ठीक है, यामिनी शब्द। और गोतीत, गोतीत जो दिया गया है ये इसको क्या कहेंगे, जो इंद्रियों के ज्ञान के बाहर होता है उसे गोतीत कहा जाता है। तो इसकी परिभाषा ये हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सही बरतने वाले शब्द का चयन करना, इसमें से माखन चोर के कौन सा सही शब्द रूप में लिखा हुआ है तो उसको बताना। तो चलिए बताइए, अगर हम आंसर की बात करेंगे तो डी पार्ट इसका सही आएगा, माखन चोर इस तरीके से लिखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो हरी झंडी दिखाना मुहावरे का जो है अर्थ व्यक्त करता है, ठीक है। तो इनमें से बताना है कि हरी झंडी दिखाना मुहावरे का क्या अर्थ होगा। तो अगर हम इसके अर्थ की बात करें तो आगे बढ़ने का संकेत देना इसका अर्थ होता है, ठीक है। हरी झंडी दिखाने का महत्व, मुहावरे का अर्थ क्या होगा, आगे बढ़ने का संकेत देना इसका मेन अर्थ होता है, ठीक है। हरी झंडी अधिकतर देखिए ट्रेन जब आती है या जाती है तो उस उसमें जो है प्रयोग किया जाता है हरी झंडियों का। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करना है। वो पिछले वर्ष हरिद्वार गया था, इसमें हरिद्वार की जगह पे और क्या लिखा जा सकता है ये बताना है, ठीक है। तो अगर हम बात करें तो पिछले वर्ष हरि पिछले वर्ष का जो है तो पर्यायवाची शब्द है गत वर्ष, ठीक है। तो जिससे इसको प्रतिस्थापित किया जा सकता है, तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, बी पार्ट हो जाएगा। पिछले वर्ष मीन्स गत वर्ष, तो वो गत वर्ष हरिद्वार गया था या फिर वो पिछले वर्ष हरिद्वार गया था। अगला क्वेश्चन है, विलोम शब्द बताना है, निशा का विलोम क्या होगा। निशा का विलोम बताना है तो निशा का विलोम होता है रात्रि, ठीक है। निशा के विलोम क्या होता है, सॉरी निशा का अगर अर्थ की बात करें तो रात होता है इसका अर्थ, ठीक है। निशा का अर्थ क्या होता है, रात होता है। अब इसके विलोम की बात करेंगे तो दिन हो जाएगा या फिर दीवा हो जाएगा। तो इसमें दीवा दिया गया है तो दीवा मीन्स दिन होता है, तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, निशा का, निशा का विलोम दीवा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करना जो त्रिशंकु होना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। इनमें से बताना कौन सा पार्ट जो है त्रिशंकु होना मुहावरे का अर्थ है। तो त्रिशंकु होना मुहावरे का अर्थ होता है अधर में लटकना, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा, ए पार्ट हो जाएगा, अधर में लटकना यानी कि त्रिशंकु होना। अगले क्वेश्चन में विलोम शब्द बताना है, असफल का विलोम क्या होता है, तो असफल का विलोम सफल होता है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, डी पार्ट से हो जाएगा सफल।
अगला क्वेश्चन है, सही शुद्ध सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है। धुआं धुआं धुआं। अब धुआं की बात करें तो इसमें से कौन जो है वो सही रूप से लिखा गया है ये बताना है, ठीक है। आंसर की बात करें तो आंसर इसका डी पार्ट हो जाएगा, ये सही रूप से लिखा गया है धुआं शब्द। अगले क्वेश्चन में बताना है पर्यायवाची शब्द व्यवधान का पर्यायवाची क्या होता है। व्यवधान का पर्यायवाची की बात करें तो व्यवधान के पर्यायवाची शब्द हैं बाधा, विघ्न, रुकावट, अड़ंगा आदि होते हैं। तो इसमें देखिए जो ए पार्ट दिया गया बाधा, ये इसका पर्यायवाची हो जाएगा, ठीक है, व्यवधान का। नेक्स्ट क्वेश्चन में रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करना है। पुस्तक का फट गया, क्या फट गया ये बताना है। तो पुस्तक का एक पन्ना फट गया, पुस्तक का क्या फट गया, पन्ना फट गया। तो आंसर क्या हो जाएगा, ये पार्ट से हो जाएगा पन्ना, ठीक है। अगला क्वेश्चन में बताना है दिए गए वाक्य का वो भाग ज्ञात करना जिसमें कोई त्रुटि दी गई है। समूहों के लोगों की आपसी मेल मिलाप के तौर तरीकों का जटिल स्वरूप ही समाज है। इसमें बताना है कि कहाँ पर गलती गलती से लिखा गया है। तो अगर हम बात करें समूहों समूहों के लोगों की, तो समूह से ही समूहवाचक शब्द का बोध हो जाता है, इसलिए इसका बहुवचन नहीं बनाया जाता समूह शब्द का, ठीक है। यानी कि समूह को समूहों नहीं कहा जाएगा। तो गलती कहाँ पर है, यहीं पर गलती है, यानी कि फर्स्ट पहले पार्ट में गलती है, तो आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा। यहाँ पे समूहों की जगह समूह होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पर्यायवाची शब्द बताना है। अवगुण का पर्यायवाची शब्द क्या होगा ये बताना है। तो अवगुण का पर्यायवाची होता है दोष, ठीक है, दोष होता है, खराबी होती है, खामी हुई होती है, विकार होता है, कमी होती है, ये सारे जो है अवगुण के पर्यायवाची हैं। तो अगर हम इसके क्वेश्चन इसके आंसर की बात करेंगे तो डी पार्ट हो जाएगा, दोष आंसर इसका सही हो जाएगा, राइट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुमित सो रहा है, इस वाक्य में क्रिया का भेद क्या है ये बताना है। तो सुमित सो रहा है, इस वाक्य में जो है क्रिया के भेद की बात करें तो ये अकर्मक क्रिया का उदाहरण है, ठीक है, अकर्मक क्रिया। आंसर क्या हो जाएगा, ए पार्ट से हो जाएगा अकर्मक क्रिया। अकर्मक क्रिया में क्या होता है कि सूचित हो, सूचित होने वाला जो व्यापार होता है वो कर्ता करे और उसका फल भी कर्ता को ही पड़ता है, तो वहाँ पर अकर्मक करता हो, अकर्मक क्रिया होती है। यानी कि अगर इसमें देखा जाए सुमित सो रहा है तो सुमित ही है जो काम कर रहा है, वो क्या कर रहा है, सो रहा है, तो उसी पर काम भी हो रहा है, ठीक है। जैसे कि श्याम गया, तो यहाँ गया जो है क्रिया के व्यापार का फल जो है श्याम कर्ता पर पड़ता है, अतः क्या हो जाएगा यहाँ पे अकर्मक क्रिया हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को जो है प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करना है। शीतल वायु चल रही है, शीतल की जगह पे और शब्द क्या लिखा जा सकता है जिससे कि वाक्य की परिभाषा ना बदले। तो शीतल में ठंडा होता है, तो आंसर इसका डी पार्ट हो जाएगा। यहाँ पे शीतल की जगह पे ठंडी भी लिखा जा सकता है, ठंडी वायु चल रही है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में संधि बताना है। स्वागत में कौन सी संधि है ये बताना है। तो स्वागत की अगर हम बात करें तो स्वागत को अगर हम विग्रह करते हैं तो सु प्लस आगत बनता है, ठीक है, सु प्लस आगत बनता है, यानी कि छोटा ऊ प्लस बड़ा बराबर वाह बन जाता है। या तो यहाँ पे कौन सा संधि आ जाएगी, यहाँ पे यण संधि आ जाएगी, ठीक है, यण संधि, यण संधि में इस टाइप का होता है। आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जिस कारण किसी दूसरे व्यक्ति के हृदय में स्थायी भाव जागृत अथवा उद्दीपित होते हैं वह क्या कहलाते हैं? तो उन्हें कहते हैं विभाव, ठीक है। विभाव जो होता है वो किसी दूसरे व्यक्ति के हृदय में स्थायी भाव जागृत अथवा उद्दीपित करता है। अनुभाव वो होता है जो आलंब और उद्दीपन के कारण जो कार्य होता है उसे अनुभाव कहते हैं। स्थायी भाव किसे कहते हैं? तो जो भाव मन में सदा अभिज्ञान ज्ञात रूप से विद्यमान रहे उसे स्थायी भाव कहेंगे, ठीक है। संचारी भाव जो होता है वो मानव रक्त संचरण करने वाले भाव ही संचारी भाव कहलाता है। तो ये बातें होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन 22 से 24 तक इस गद्यांश से दिया गया है और गद्यांश को पढ़ के उस 22 से 24 क्वेश्चन को हमें आंसर देना है, ठीक है। कर्म के भाग पर आनंद पूर्वक चलता हुआ उत्साही यदि अंतिम फल तक न पहुंचे तो भी उसकी दिशा दशा कर्म करने वाले की अपेक्षा अधिकतर अवस्थाओं में अच्छी रहेगी। तो ये गद्यांश दिया गया इतना सारा। अब इसको पढ़ के हमें क्वेश्चन का आंसर देना है, तो क्वेश्चन हम देखते हैं। लेखक के अनुसार कर्मकाल में व्यक्ति का जीवन कैसा होता है, इस गद्यांश के अनुसार इसका आंसर बताना है। तो अगर हम आंसर की बात करेंगे तो संतोष या आनंदपूर्ण इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, इस गद्यांश के अनुसार। अगला क्वेश्चन है, सफलता सॉरी असफलता की दशा में कर्मठ व्यक्ति को पछतावा क्यों नहीं होता? तो इसके अगर हम आंसर की बात करें तो वो उसे यह पछतावा नहीं रहता कि मैंने प्रयत्न नहीं किया, ठीक है। क्या आंसर हो जाएगा? सी पार्ट इसका आंसर सही हो जाएगा। असफलता की दशा में कर्मठ व्यक्ति को पछतावा नहीं होता क्योंकि उसे संतोष होता है कि उसने प्रयत्न नहीं किया। तो ये यह गद्यांश इसका आंसर इस तरीके से निकलता है इस गद्यांश से। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन है, लेखक के अनुसार प्रयत्न किसे कहते हैं? तो लेखक के अनुसार जो है बुद्धि द्वारा पूर्ण रूप से निश्चित की हुई व्यापार परंपरा को प्रयत्न कहते हैं। अनुकूल प्रयत्न जो है कर्म के अनुसार उसके एक एक अंग की योजना होती है। तो आंसर इसका हो जाएगा बी पार्ट, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा शब्द बहुव्रीहि समास के उदाहरण है या अंतर्गत आता है? तो अगर हम आंसर की बात करें तो इसमें जो बीड़ा पाड़ दिया गया ये बहुव्रीहि समास के अंतर्गत आता है, ठीक है। जिस समास में कोई पद प्रधान न होकर अन्य पद प्रधान हो तो वहाँ पे बहुव्रीहि समास होता है, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन हिंदी के 25 क्वेश्चन। अब देखते हैं सामान्य ज्ञान के 25 क्वेश्चन के बारे में। चलिए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं।
मनुष्य के किस गुण सूत्र की अधिकता के कारण डाउन सिंड्रोम पाया जाता है, ये बताना है। तो आंसर की बात करेंगे तो वह गुणसूत्र होता है इक्कीस। इक्कीसवें गुणसूत्र की अधिकता के कारण डाउन सिंड्रोम मनुष्य में हो जाता है और ये एक जो है आनुवांशिक विकार होता है, ठीक है। डाउन सिंड्रोम से जो है एक रोग है और इससे ग्रसित रोगी जो है मंद बुद्धि, आंखें टेढ़ी, जीभ मोटी तथा अनियमित शारीरिक ढांचा हो जाता है। इसे मंगोलिज्म भी कहते हैं, ये भी याद रखना है। टर्नर सिंड्रोम जो रोग होता है वो स्त्रियों में ही होता है और इस रोग से ग्रसित स्त्रियों में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है, 45, ठीक है। तो उसको क्या कौन सा रोग हो जाएगा, टर्नर टर्नर सिंड्रोम, ठीक है। क्लीनेफेल्टर रो, सिंड्रोम रोग जो होता है वो पुरुषों में होता है और क्लीनेफिल्टर सिंड्रोम रोग से ग्रसित पुरुषों में गुणसूत्रों की संख्या हो जाती है 47, ठीक है। और इस रोग से इसके बाद अगर हम बात करें तो क्राई टू चैट सिंड्रोम में क्या होता है, पांचवा क्रोमोसोम छोटा हो जाता है और इसमें क्या होता है कि रोने पर बिल्ली जैसा आवाज़ निकलता है, ठीक है। तो ये कुछ सिंड्रोम से संबंधित, गुणसूत्र से संबंधित बीमारियां हो गई। अब अगला पॉइंट देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। पौधों की लंबाई वृद्धि के लिए उत्तरदायी प्रमुख हार्मोन कौन सा है, ये बताना है। साइटोकाइनिन है, एथिलीन है, जिब्रेलिन है या फिर ऑक्सिन है। तो पौधे की लंबाई में वृद्धि करने वाला अगर हार्मोन की बात करेंगे तो वो होता है ऑक्सिन। ऑक्सिन के कारण पौधों की लंबाई बढ़ती है, ठीक है। और अगर हम बात करें इसमें पॉइंट की तो बौना पौधा जो होता है उसको लंबा करने पे करने के लिए जो है साइटोकाइनिन का प्रयोग किया जाता है। एथिलीन जो होता है एक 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 एक, एक, एक गैसीय हार्मोन होता है, ठीक है, एथिलीन। और ये जो है फल को प्राकृतिक रूप से पकाने में आवश्यक होता है। एबिसिसिक एसिड जो होता है वृद्धिरोधक हार्मोन है। फ्लोरिंजेस फूल जो है खिलाने वाला हार्मोन होता है। ट्राउमेटिन पौधे की जख्म को भरता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जल शोधक में किसका प्रयोग किया जाता है? तो जल शोधक में जो है वो प्रयोग करते हैं, उस आंसर हो जाएगा पराबैंगनी किरणों का। पराबैंगनी किरणों का प्रयोग जल शोधक में किया जाता है। और इस विकसित नई प्रणाली से मात्र एक रुपये में एक हज़ार लीटर पानी को शुद्ध पेयजल के रूप में प्रयोग में लाया जा सकता है, ठीक है। तो इतना देखिए कितना सस्ता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, बी पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रोटीन की कमी के कारण कौन सी बीमारी होती है ये बताना है, ठीक है। तो प्रोटीन की कमी, प्रोटीन की कमी की बात करें तो इसमें जो है बच्चों में बीमारी जो होती है उसका नाम है क्योसिरो क्योसियोरकर, ठीक है, क्योसियोरकर क्वासियोरकर जो होता है ये बच्चों में बीमारी होती है प्रोटीन की कमी के कारण। लेकिन पुरुषों में बीमारी जो होती है प्रोटीन की कमी उसको मरसमस रोग कहते हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, बी पार्ट हो जाएगा, क्वासियोरकर। इसके बाद ग्वाइटर जो है, ग्वाइटर इसको हिंदी में और एक नाम से जानते हैं घेंघा। तो घेंघा रोग जो होता है ये आयोडीन की कमी के कारण से होता है, उसको ग्वाइटर कहते हैं, ठीक है, घेंघा कहते हैं। हीमोग्लोबिन की मात्रा की कमी से जो होता है क्या अनुसार रोग होता है, एनीमिया रोग हो जाता है, ठीक है। फे, फेफड़ों में तक सांस ले जाने वाली नलियों की अंदरूनी परत पर सूजन हो जाने के कारण कौन सी बीमारी हो जाती है, ब्रोंकाइटिस बीमारी हो जाती है, ठीक है। और ये जो है वायरस संक्रमण से होता है। क्वाशियोरकर जो है ऐसे भौगोलिक क्षेत्र में पाया जाता है जहाँ खाद्य पदार्थ में प्रोटीन सीमित मात्रा में होती है। तो ये बातें होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किसे साइनोकोबालामिन के नाम से जानते हैं? तो आंसर की बात करेंगे तो इसका आंसर हो जाएगा विटामिन बी ट्वेल्व। साइनोकोबालामिन का नाम जो है वो विटामिन बी ट्वेल्व का नाम है, ठीक है। अब अगर हम बात करें बी फाइव के नाम की तो विटामिन बी फाइव का नाम है पेंटोथेनिक अम्ल, ठीक है। इसके बाद हम बी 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 सेवन की बात करेंगे तो इसका नाम है बायोटिन। क्या नाम है? बायोटिन। इसके बाद अगर हम बात करते हैं बी नाइन की बात करें तो इसका नाम है फोलिक एसिड। फोलिक एसिड इसका विटामिन बी नाइन को कहा <clears throat> कहा जाता है, ठीक है, फोलिक एसिड। तो ये बातें होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सूक्ष्म जीवों के प्रयोग द्वारा थल और समुद्र के उन क्षेत्रों का जो पीड़नाश पीड़ा पीड़कनाशक तेल विलायक द्वारा प्रदूषित हो गए उपचार करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? ये क्वेश्चन है। तो आंसर की बात करेंगे तो जैव उपचार उसको कहा जाता है, ठीक है, बायो रेमिडिएशन कहा जाता है इसको, ठीक है। यह एक अपशिष्ट प्रबंधन तकनीक होती है जिसके अंतर्गत सूक्ष्म जीवों आदि के प्रयोग द्वारा प्रदूषित जो स्थान से प्रदूषण को निष्प्रभावी किया जाता है, ठीक है। यह जो है जैव रासायनिक चक्र के सिद्धांत के माध्यम से ही कार्य करता है। तो ये बातें होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 1921 में मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था ये बताना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मोपला विद्रोह, मोपला विद्रोह की बात करें तो उन्नीस सौ इक्कीस बीस बीस इक्कीस में ये हुआ था, ये केरल में हुआ था। केरल केरल के ये दिया गया है, ये केरल के क्षेत्र, तो मालाबार तट क्षेत्र पर जो है मोपला विद्रोह किया गया था। ये कहाँ पड़ता है? केरल में, ठीक है। और अगर हम इसके बारे में बात करते हैं तो दक्षिणी मालाबार के मुसलमान पट्टेदार और खेतिहारों को जो है मोपला कहा जाता था। यहाँ का जमींदार जो है वह हिंदू जाति का नंबूदरी तथा नायर जातियों से थे और ये यहाँ का अधिकांश खेतिहर जो है पट्टेदारों यानी कि मुस्लिम वर्ग का था। 1921 में मोपला विद्रोह जब हुआ तो जमींदारों का अत्याचार तथा अंग्रेजी सरकार के खिलाफ विरोधी नीतियों के कारण फैला था। मोपला विद्रोह का नेतृत्व जो है अली मुसलियार के द्वारा किया गया था और यह विद्रोह अंततः सांप्रदायिक दंगा के रूप में परिणत हो गया था, ठीक है। तो ये बात तो हो गई। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, पत्रकार के कर्तव्य का निर्वहन करते हुए जेल जाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे ये बताना है, ठीक है।
तो अगर हम आंसर की बात करेंगे तो इसमें बाल गंगाधर तिलक का आंसर हो जाएंगे, आंसर ए पार्ट से हो जाएगा। ठीक है, बाल गंगाधर तिलक ऐसे पहले भारतीय थे जिन्हें पत्रकार के कर्तव्य निर्वहन करते हुए जेल जाने की नौबत आई थी। बाल गंगाधर तिलक एवं गोपाल गणेश अगरकर को मराठा एवं केसरी पत्रों में जो है पत्रकार के रूप में लेखन हेतु अठारह सौ बयासी ईस्वी में चार माह के लिए जो है इन्हें सजा हुई। सुरेंद्रनाथ बनर्जी को पत्रकारिता के आधार पर अठारह सौ तिरासी में सजा की गई थी, जो कि ये दूसरे भारतीय थे। ठीक है, बाल गंगाधर तिलक को जो है लोकमान्य के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, और लाल बाल पाल में से एक ये नेता थे बाल गंगाधर तिलक। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दिया था ये बताना है। तो राजा राम मोहन राय को जो राजा की उपाधि दिया था अकबर सेकंड ने। ठीक है, आंसर इसका क्या हो जाएगा, बी पार्ट हो जाएगा। मुगल बादशाह अकबर सेकंड ने जो है राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दिया था। अकबर सेकंड ने इन्हें अपना दूत बनाकर 1830 में इंग्लैंड भेजा था। ठीक है, और ये ब्रिटिश सम्राट विलियम फोर्थ के दरबार में एक दूत के रूप में गए थे। राय को सम्राट से जो है मुगल बादशाह का पेंशन की मात्रा में वृद्धि पर बातचीत के लिए भेजा गया था। इंग्लैंड यानी कि ब्रिस्टल में 1833 में इनकी निधन हो गई। तो ये बातें हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, करंट प्रेजेंटेशन में स्लाइड नई स्लाइड इंसर्ट करने की शॉर्टकट की कौन सी है ये बताना है। तो करंट प्रेजेंटेशन में नई स्लाइड इंसर्ट करने की शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस एम। क्या हो जाएगा इसका आंसर, बी पार्ट हो जाएगा। ये कंप्यूटर से संबंधित क्वेश्चन है। कंट्रोल प्लस एम से शॉर्टकट की है जिसको दबाने पर करंट प्रेजेंटेशन करंट प्रेजेंटेशन में नई स्लाइड इंसर्ट होती है, खुलती है। ठीक है, ये बातें हो गई। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अंग्रेजी शिक्षा प्रणाली की शुरुआत किस गवर्नर जनरल के द्वारा हुई थी या किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ था ये बताना है। तो आंसर हम इसके बात करेंगे आंसर की, तो वो थे विलियम बेंटिक। बेंटिक के काल में जो है अठारह सौ पैंतीस ईस्वी में अठारह सौ पैंतीस ईस्वी में जो है ये एक प्रस्ताव के द्वारा मैकाले की शिक्षा की नीति को लागू किया गया था। भारत में अंग्रेजी शिक्षा का जनक की बात करें तो लॉर्ड मैकाले को माना जाता है। लॉर्ड मेटकाफ जो है एक कार्यवाहक गवर्नर जनरल बना था अठारह सौ पैंतीस छत्तीस ईस्वी में, और इनको भारत में प्रेसों का मुक्तिदाता कहा जाता है क्योंकि इन्होंने जो है प्रेस पर से सभी प्रतिबंध हटा दिया था। वेलेजली ने भारत में सहायक संधि नीति को लागू किया था। कॉर्नवालिस ने भारत में सिविल सेवा को प्रारंभ किया था और कॉर्नवालिस को ही अस्थायी क्या कहते हैं कि अस्थायी बंदोबस्त का जनक कहा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं ये बताना है। लोक नृत्य है और राज्य, इसमें से बताना है कौन सा ही सुमेलित नहीं। बिहू असम, घूमर राजस्थान, भांगड़ा केरल, लावनी महाराष्ट्र। तो आंसर हम की बात करेंगे तो इसमें जो भांगड़ा केरल दिया गया है ये सुमेलन नहीं है। भांगड़ा जो है ये पंजाब का लोक नृत्य है। ठीक है, भांगड़ा कहाँ का लोक नृत्य है, पंजाब का। तो आंसर क्या हो जाएगा, तीसरा इसमें सही हो जाएगा, यानी कि केवल बी, ठीक है, केवल तीन, यानी कि बी पार्ट इसका आंसर सही हो जाएगा। बिहू असम का लोक नृत्य है, घूमर राजस्थान का है, लावनी महाराष्ट्र का है और तमाशा भी महाराष्ट्र का है। सत्रिया असम जो है असम का शास्त्रीय नृत्य है, भरतनाट्यम जो है तमिलनाडु का एकल शास्त्रीय नृत्य है, कथकली भी जो है केरल का शास्त्रीय नृत्य है, ठीक है, और कथक जो है उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। ये बातें होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लोब लावेर कप, लावेर कप किससे संबंधित है ये बताना है। तो लावेर कप का संबंध टेनिस से होता है, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? बी पार्ट हो जाएगा, टेनिस, ठीक है। लावेर कप जो है ऑस्ट्रेलियाई दिग्गज टेनिस खिलाड़ी रॉड लावेर के नाम पर आयोजित किया जाता है, ठीक है। Asia cup, Durand cup, Santosh trophy, Kalinga cup football से संबंधित कप एवं ट्रॉफियां हैं। नायडू ट्रॉफी, खेतान ट्रॉफी ये शतरंज से संबंधित ट्रॉफी हैं, ठीक है। तो ये बातें हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यूरोपीय संसद का मुख्यालय कहाँ है ये बताना। तो यूरोपीय संसद का मुख्यालय लग्जमबर्ग और ब्रुसेल्स में है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? बी पार्ट हो जाएगा लग्जमबर्ग। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर है? पेरिस में, ठीक है। यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में। डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा में, ठीक है। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? बी पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हिंदू विकास दर किससे संबंधित है ये बताना है। तो हिंदू विकास दर जो है वो राष्ट्रीय आय से संबंधित है। आंसर इसका ए पार्ट से हो जाएगा, राष्ट्रीय आय, ठीक है। एक अर्थशास्त्री से प्रोफेसर राजकृष्ण ने जो है भारतीय अर्थव्यवस्था में धीमी वृद्धि दर को जो है हिंदू विकास दर कहा है। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? ये पार्ट हो जाएगा। मुद्रास्फीति के नियंत्रण की विधि नहीं है, क्या उन कौन सी विधि नहीं है बताना है मुद्रास्फीति के। तो अगर हम आंसर की बात करेंगे तो सी पार्ट हो जाएगा। ब्याज दर में कमी करना जो है मुद्रास्फीति के नियंत्रण की विधि नहीं होती, ठीक है। ब्याज दर में कमी करने से बाजार में जो है मुद्रा की पूर्ति में वृद्धि होती है। जब किसी अर्थव्यवस्था में वस्तु की तुलना में मुद्रा की पूर्ति अधिक हो तो उसे मुद्रास्फीति कहा जाता है। मुद्रास्फीति को कम करने के लिए मुद्रा की पूर्ति में कमी की जानी चाहिए। वस्तु की तुलना में मुद्रा के अधिक होने से वस्तु की कीमत में वृद्धि होगी, ठीक है। तो ये बातें होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस अनुच्छेद के कारण आधार पर कोई भी नागरिक मौलिक अधिकार का उल्लंघन होने पर न्यायालय जा सकता है? तो वो अनुच्छेद अनुच्छेद बत्तीस, ठीक है, अनुच्छेद बत्तीस के आधार पर जो है कोई भी नागरिक मौलिक अधिकार का उल्लंघन होने पर न्यायालय जा सकता है। अनुच्छेद बत्तीस में दिया गया है संवैधानिक उपचार के अधिकार के तहत कोई भी नागरिक मौलिक अधिकार का उल्लंघन होने पर सर्वोच्च न्यायालय अथवा उच्च न्यायालय में मुकदमा दर्ज करता कर सकता है, ठीक है। न्यायालय मौलिक अधिकार के संरक्षण के लिए पांच प्रकार का रिट जारी कर सकता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है, अनुच्छेद बत्तीस। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों का संरक्षण का उल्लेख किस भाग में किया गया है? तो ये किया गया भाग चार में। आंसर क्या हो जाएगा? डी पार्ट हो जाएगा। राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों के संरक्षण का उल्लेख जो है भाग चार में है। भाग चार में संविधान के अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन तक दिया गया है, ठीक है। और इसके अंतर्गत जो अनुच्छेद उनचास है वो कहता है कि राष्ट्रीय राज्य राष्ट्रीय महत्व का स्मारक ऐतिहासिक स्थल को संरक्षण देने का कार्य करें।
ये बातें होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संविधान निर्मात्री परिषद की तदर्थ झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो तदर्थ झंडा समिति के अध्यक्ष की बात करें तो वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, राजेंद्र प्रसाद थे। आंसर क्या हो जाएगा? ए पार्ट से हो जाएगा, ठीक है। और झंडा समिति के अध्यक्ष की बात करेंगे तो जे बी कृपलानी हो जाएंगे, लेकिन अगर तदर्थ झंडा समिति की बात करेंगे तो राजेंद्र प्रसाद, ये अंतर याद रखना है, ठीक है। राजेंद्र प्रसाद जो है नियमन समिति, प्रक्रिया समिति के भी अध्यक्ष थे। संविधान सभा ने कुल सत्रह समितियों का गठन किया था, जिसमें सर्वाधिक महत्व का प्रारूप समिति था और जिसके अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे, ठीक है। संविधान सभा ने राष्ट्रीय झंडा को बाईस जुलाई उन्नीस सौ छियालीस को स्वीकार कर लिया था। तो आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन अक्साई चीन का भाग नहीं? अक्साई चीन का जो है भाग है ये बताना है। तो इसमें से अगर अक्साई चीन का भाग है तो वो है कराकोरम श्रेणी, ठीक है। कराकोरम रेंज जो है ये अक्साई चीन का भाग है। कराकोरम श्रेणी को जो है तिब्बत के पठार की ऋण कहा जाता है। कराकोरम श्रेणी जो है हिंदू कुश श्रेणी के क्रम पश्चिम से पूर्व तक फैला हुआ है। कराकोरम की सर्वोच्च चोटी के टू की ऊंचाई जो है आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर है, जो कि विश्व की दूसरी सर्वोच्च चोटी है, ठीक है। पहली सर्वोच्च चोटी है जो विश्व की है वो आप कमेंट करके बताइए कौन सी है। तो ये बातें हो गई, ठीक है। शिवालिक श्रेणी जो है पंजाब से लेकर नेपाल की कोसी तक फैला हुआ है, कोसी नदी तक फैला हुआ है, ठीक है। लद्दाख पठार जो कैलाश श्रेणी के दक्षिण में स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सी शीत जलधारा ये बताना है, ठंडी जलधारा कौन सी है ये बताना है। तो ठंडी जलधारा की बात करेंगे तो वो हो जाएगा हम्बोल्ट की धारा जो है वो ठंडी जलधारा, बाकी ब्राजील, क्यूरोसियो और गल्फ ये तीनों गर्म धारा हैं। हम्बोल्ट या पेरू की एक ठंडी जलधारा है, ठीक है। यह दक्षिण प्रशांत महासागर की धारा है। इस ठंडी धारा के कारण पेंगुइन पक्षी विषुवतीय क्षेत्र के गलापागोस द्वीप पर पाया जाता है, ठीक है। हम्बोल्ट धारा जो उत्तर में दक्षिण विषुवतीय धारा से मिल जाती है और उत्तर प्रशांत महासागर की धारा क्यूरोसियो की धारा एक जो है गर्म धारा है, ठीक है। क्यूरोसियो की धारा जापान के तट के पास सुशीमा धारा कहा जाता है इसको। तो ये बातें होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर रिसोर्सेज को मैनेज करता है ये बताना है। कंप्यूटर रिसोर्सेज को कौन मैनेज करता है? तो आंसर की अगर हम बात करेंगे तो इसमें आंसर हो जाएगा प्रोग्राम। प्रोग्राम जो है मैनेज करता है कंप्यूटर रिसोर्सेज को। कंप्यूटर के पिता या कंप्यूटर के जनक चार्ल्स बेबेज को कहा जाता है। कंप्यूटर के पीछे की ओर जो है बना छिद्र एक पोर्ट कहलाता है। और बिट जो है द्विधारी अंक होता है। बिट में कितने अंक होते हैं? दो अंक होते हैं, एक होता है जीरो, एक होता है एक, ठीक है। और वह कंप्यूटर जिसकी स्मृति क्षमता बावन बावन एम डब्ल्यू से होता है, एम डब्ल्यू से अधिक होता है, उसे क्या कहते हैं? सुपर कंप्यूटर कहते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्तरांचल में हिमालय का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो उत्तरांचल में हिमालय का सर्वोच्च शिखर जो है वो है नंदा देवी। आंसर क्या हो जाएगा? सी पार्ट से हो जाएगा नंदा देवी, ठीक है। नंदा देवी जो है महान हिमालय की पर्वत चोटी है। धौलागिरी श्रेणी लघु हिमालय की दक्षिणतम श्रेणी है जो 4000 मीटर से कुछ अधिक है, ऊंची है। तो आंसर इसका सी पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में कंप्यूटर माउस मूल रूप से प्रयोग किया जाता है, क्या प्रयोग किया जाता है, किसमें प्रयोग किया जाता है कंप्यूटर माउस? तो कंप्यूटर माउस मूल रूप से जी यू आई प्रयोग किया जाता है, ठीक है। जी you I, G U I का फुल फॉर्म क्या होता है? Graphical user interface, graphical inter user face, ठीक है, ठीक है। ये आंसर क्या हो जाएगा? बी पार्ट हो जाएगा। इसके बाद रैम एवं रोम जो होता है एक मेमोरी होता है, रैम एक वोलाटाइल मेमोरी है और रोम जो है नॉन वोलाटाइल मेमोरी है, ठीक है। ये बातें हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी भारतीय कंपनी विश्व की पांचवी सबसे मजबूत ब्रांड है? तो आंसर इसका हो जाएगा रिलायंस जियो। विश्व की पांचवें सबसे मजबूत ब्रांड बन गई है रिलायंस जियो, ठीक है, जो कि मुकेश अंबानी की कंपनी है रिलायंस। तो आंसर इसका डी पार्ट से हो जाएगा। तो ये था ओवरऑल क्वेश्चन, 50 क्वेश्चन जिसका डिस्कशन किया गया हिंदी और जीएस का। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ में अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, ठीक है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए thank you.